नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। हम एक बार फिर से इतिहास के पन्ने पलटेंगे, लेकिन मेरी नज़र में। वैसे तो हर साल किसी भी देश के इतिहास में महत्वपूर्ण घटनाएं घटती हैं, लेकिन कभी-कभी कुछ कैलेंडर के पन्ने इतिहास में टर्निंग पॉइंट बन जाते हैं। ठीक 30 साल पहले 1989 एक ऐसा साल था जो हिंदुस्तान के इतिहास में एक महत्वपूर्ण माइलस्टोन बन के रह गया है। समकालीन भारत की राजनीति में जिस तरह से अंधेरा छा रहा है, इसकी बुनियाद में बहुत हद तक 1989 की घटनाएं हैं। ये वो 12 महीने थे जिस दौरान हिंदुस्तान की राजनीति में फंडामेंटल चेंजेस हुए। मुख्य तौर से इन 12 महीनों में बहुत महत्वपूर्ण तीन घटनाएं घटी थी। इन मुद्दों में पहला था Babri Masjid Ram Janambhoomi विवाद का। इस डिस्प्यूट से जुड़ी हुई घटनाओं ने देश के सेकुलरिज्म के प्रिंसिपल्स पर बुनियादी सवाल उठाए और आज की मेजॉरिटेरियन एरा की एक तरह से नींव रख दी। दूसरा नैरेटिव 1989 में नौवें लोकसभा के चुनाव से जुड़ी हुई घटनाओं का था। इस चुनाव के नतीजे से भारत में कोalition एरा की शुरुआत हुई थी। हिंदुस्तान के इतिहास में ये चुनाव पहला था जब किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला। इंडियन पॉलिटिक्स का ये फेज फाइनली जाकर 2014 में खत्म हुआ, जब BJP को दो सौ बयासी सीटें हासिल हुई। और आप सबको तो 2019 की कहानी का तो पता ही है। इस बार के नतीजों को मुझे दोहराने की जरूरत नहीं है। 30 साल पुराने हिंदुस्तान और उस समय के वैल्यू सिस्टम को अगर हम तलाशेंगे तो कहीं नहीं मिलेगा। भारत की लगभग आधी आबादी 30 साल से कम आयु की है और उस वक्त की कोई पर्सनल मेमोरी नहीं है। हिंदुस्तान के डेमोग्राफिक डिविडेंड से फायदा जिस एज ग्रुप को हो रहा है या फिर आगे भी होगा, उसके सामने सबसे बड़ी चुनौती है देश के बारे में सही इतिहास बोध या सेंस ऑफ हिस्ट्री का होना। जिन भारतीयों का जन्म आज़ादी के बाद और 1980 से पहले हुआ, उनको एक एडवांटेज था। अलग-अलग इतिहासकारों के बीच नुआंस्ड एकेडमिक डाइवर्जेंसेस और मतभेद होने के बावजूद भारतीय इतिहास के बारे में काफ़ी हद तक कंसेंसस था।
लेकिन अयोध्या आंदोलन की शुरुआत के बाद धीरे धीरे इतिहास एक कंटेस्टेड टेरिटरी बन गया। शुरू में ये सब बातें पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म्स में ही रखी जाती थी, लेकिन 1989 के बाद से इतिहास पर एग्रीमेंट कम और बहस ज़्यादा होने लगी। अब स्थिति यह है कि हर एक को इतिहास में किसी ना किसी से शिकायत है, क्योंकि इतिहास के सारे पात्र मर चुके हैं, लोग अपने चारों तरफ उनके प्रतिनिधि ढूँढने लगते हैं। अयोध्या आंदोलन के सपोर्टर्स के नैरेटिव में बाबर और मीर बाकी विलेन थे, क्योंकि वे तो सोलहवीं शताब्दी में ही गुजर गए थे, इसीलिए हिंदुस्तान में सब मुसलमानों को बाबर के औलाद का लेबल दे दिया गया था। कोई सबूत ना होने के बावजूद ये कहा जाने लगा था कि राम जी का एक भव्य मंदिर 1528 में ध्वंस किया गया था। डिमांड रखी गई कि मुसलमानों को इसका प्रायश्चित करना होगा, उनको मेजॉरिटी के तौर तरीकों से जीना होगा और अगर वे Ram Mandir की मांग को अपोज करेंगे तो वो देशद्रोही कहलाए जाएँगे। अयोध्या आंदोलन से जुड़ी हुई तीन घटनाएँ 1989 में प्रमुख थीं। पहला इवेंट, BJP ने हिमाचल प्रदेश के शहर पालमपुर में अपने नेशनल एग्जीक्यूटिव की मीटिंग के दौरान Ram Mandir की मांग को अपने पॉलिटिकल एजेंडा में शामिल किया। दूसरा प्रोग्राम, सितंबर से देश भर में रामशिला पूजन यात्रा निकाली गई। श्री राम लिखी हुई ईंटों को अयोध्या ले जाया गया और इस दौरान बहुत शहरों में कम्युनल दंगे हुए। पोलराइजेशन के माहौल में BJP और वीएचपी को बहुत जन समर्थन मिला। तीसरा प्रोग्राम नवंबर 9 को Shilanyas का था और एक तरह से चुनावी कैंपेन के एजेंडा को सेट कर दिया। Rajiv Gandhi ने जिनके खिलाफ जन आक्रोश बहुत बढ़ गया था, इसको काउंटर करने के लिए अपना इलेक्शन कैंपेन अयोध्या से लॉन्च किया। उन्होंने राम राज्य लाने का वादा किया और Shilanyas को विवादित स्थल पर परमिट किया। इस चुनाव के आने तक Vishwanath Pratap Singh Rajiv Gandhi के मुख्य प्रतिद्वंदी के रूप में उभर चुके थे। 1987 में बोफोर्स डील में करप्शन के चार्जेस के ऊपर वीपी सिंह Congress के नेताओं को छोड़कर विपक्ष में शामिल हुए थे। करप्शन इन हाई प्लेसेस के खिलाफ कैंपेन का वो फेस बन चुके थे। Swedish Radio में बोफोर्स एक्सपोजर के बाद से एक बार फिर से कोशिश हुई जनता पार्टी जैसी ऑल इंक्लूसिव, एंटी Congress और गैर कम्युनिस्ट पार्टी बनाने की।
लेकिन इस बार BJP क्लियर थी, वे अपने डिस्टिंक्ट आइडेंटिटी और पॉलिटिकल लाइन को मेंटेन करना चाहती थी। लाल कृष्ण आडवाणी ने BJP के पोजीशन के लिए एक एक्सप्रेशन खास इस्तेमाल किया था, स्प्लेंडिड आइसोलेशन या शानदार अलगाववाद। टैक्टिकल कारणों की वजह से लेकिन BJP anti-congress parties के साथ कोलैबोरेट कर रही थी। यहां तक कि 1987 में BJP ने Devi Lal और उनके लोकदल के लीडरशिप में हरियाणा में कोalition सरकार में शामिल हो गई। मई 1987 में ये चुनाव के नतीजे Congress के लिए स्टनिंग रिवर्सल साबित हुए। 90 में से Congress को सिर्फ 5 सीटें आईं। उन्नीस सौ चौरासी की असाधारण जीत के ढाई साल के अंदर ये एक आश्चर्यजनक हार थी। BJP ने अपने एक पार्टी डॉक्यूमेंट में इस चुनाव को देश की राजनीति में टर्निंग पॉइंट बताया। इस चुनाव में सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात ऑपोजिशन अलायंस के कैरेक्टर का था। लोकदल सीनियर पार्टनर थी और 60 सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह थी कि लोकदल का एक तरफ तो BJP के साथ अलायंस था, मगर वहीं दूसरे तरफ Devi Lal ने दोनों कम्युनिस्ट पार्टीज के लिए कुछ सीट्स छोड़ दी थी। कुछ सीट्स ऐसी भी थी जहां BJP अपने उम्मीदवार सीपीआई या सीपीएम के कैंडिडेट के खिलाफ मैदान में नहीं उतारे थे। ये एक यूनिक मॉडल था और एंटी कांग्रेसिज्म का प्रतीक था। इस अलायंस के दूरगामी असर हमें हिंदुस्तान की राजनीति में बाद में दिखाई दिए, लेकिन उस समय ना वामपंथ के नेताओं को और ना ही बाकी विपक्ष की पार्टियों को समझ में आया। उनके हिसाब से Congress सरकार का कॉन्टिन्यूएंस BJP के इमरजेंस से कहीं ज्यादा खतरनाक था। 1989 में लोकसभा चुनाव में भी यही मॉडल कायम रहा। तब तक जनता दल का गठन हो चुका था। इसमें शामिल होने वाली पार्टियां तीन थीं, लोकदल, जनता पार्टी और वीपी सिंह के लीडरशिप में जन मोर्चा। जनता दल के गठन के कुछ समय बाद नेशनल फ्रंट का ऐलान किया गया। इसमें जनता दल के अलावा Congress सोशलिस्ट, तेलुगु देशम, डीएमके और असम गण परिषद थे। चुनाव में Congress पार्टी की बुरी हार हुई। 197 सीट्स जीतकर वे 200 का आंकड़ा भी नहीं पार कर सकी। जनता दल को 143 सीटें मिली, लेकिन सबसे आश्चर्यजनक परफॉर्मेंस BJP की थी। कहां तो उन्नीस सौ चौरासी में उनके मात्र दो सांसद जीते थे। इस बार पार्टी ने पिचासी सीटों पर कामयाबी हासिल की।
लेकिन किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला। राष्ट्रपति आर वेंकटरमन ने Rajiv Gandhi को सरकार बनाने के लिए निमंत्रण दिया क्योंकि Congress सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थी। मगर Rajiv Gandhi ने ऑफर को डिक्लाइन किया क्योंकि उनके हिसाब से मैंडेट उनके खिलाफ था। नेशनल फ्रंट के पास भी सफिशिएंट एमपीज नहीं थे, बस डेढ़ सौ से थोड़ा ज्यादा। तो सरकार किसकी और कैसी बनती? हिंदुस्तान को इससे पहले इस तरह की चुनौती का कभी सामना नहीं करना पड़ा था। उस पॉलिटिकल इम्पास से निकलने के लिए भारतीय राजनीति में एक यूनिक एक्सपेरिमेंट किया गया। नेशनल फ्रंट की सरकार बनाई गई और उसको एक तरफ लेफ्टिस्टों ने सरकार के बाहर रहकर सपोर्ट किया और दूसरी तरफ राइट विंग विचारधारा वाली BJP ने भी बाहरी समर्थन किया। Vishwanath Pratap Singh भारत के सातवें प्रधानमंत्री बन गए। सवाल ये था कि दो बैसाखियों पर चलने वाली ये सरकार कितने दिन और किस पॉलिसी के आधार पर चलेगी। अयोध्या के मुद्दे पर और सांप्रदायिकता के सवाल पर सरकार का क्या स्टांस होगा? इस सरकार की स्टेबिलिटी के ऊपर बहुत और प्रश्न चिन्ह भी थे। क्या जनता पार्टी के बाकी नेता चंद्रशेखर या फिर Devi Lal वीपी सिंह को स्मूथली काम करने देंगे? 1989 की नेशनल फ्रंट की सरकार के एक्सपेरिमेंट का सबसे प्रोफाउंड इंपैक्ट BJP का पॉलिटिकल लेजिटिमेसी हासिल करना था। एक समय BJP को पॉलिटिकल अनटचेबल मानने वाली पार्टियों ने उन्हीं के समर्थन के साथ सरकार बनाई। जाहिर सी बात थी कि इसका पॉलिटिकल प्राइस देश को पे करना पड़ेगा। 1989 में यह तय हो गया कि BJP ने पिवटल पोजीशन हासिल कर ली थी। सत्ता में हिस्सेदार ना होने के बावजूद BJP ने अपने आप को गवर्नमेंट इन वेटिंग के तौर पर देखना शुरू कर दिया। सत्ता हासिल करने की होड़ में तमाम पार्टियों ने BJP के साथ अलायंस करके और उनके सपोर्ट से सरकार बनाने के इम्प्लीकेशंस के बारे में ज्यादा ध्यान नहीं दिया। अब आप ही सोचिए, क्या 1989 की चुनावी राजनीति और सरकार बनाने की कहानी कुछ और तरीके से लिखी जा सकती थी? जो हो गया सो हो गया, लेकिन जो लोग अतीत से नहीं सीखते वे गलतियों को जरूर दोहराते हैं। मैंने आपको शुरुआत में कहा था कि 1989 में तीन मेजर मुद्दों ने हिंदुस्तान के इतिहास पर गहरा इंपैक्ट छोड़ा था। तीसरी घटना कश्मीर की दुखद कहानी से जुड़ी हुई है।
वह इंसिडेंट उस वक्त के union home minister Mufti Mohammad Sayeed की बेटी रुबैया सईद का अपहरण का। उस घटना के बाद कश्मीर में मिलिटेंसी ने जोर पकड़ लिया और एक नया अध्याय शुरू हुआ। उसके बारे में विस्तार में किसी और एपिसोड में बात करेंगे। अभी के लिए धन्यवाद और नमस्कार।